इन्होंने कहा था पक्की नोकरी दूँगा, 10 लाग को पहली कैबिनेट में करेंगे, यह बकवास है, जितिस कुमार जी के अंदर के पैसों पर भाज़िवित कर रहे हैं, और कोई बैहार के बज़ट और कोई गंभीर नहीं है, आप कितना अंग देंगे 10 में से बज़ट में? जीरो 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 की भारतिये जन्ता पाटी और संग इस देश के निर्मान में सब दिन खड़ा है और अपने प्रानों की आहुती दे सकता है, पूरी तरह बकवास है, यह यह लोग को यह पूछना चाहिए कि आपने कहा था कैबिनेट की पहली बैटक मे में 10 लाग लोगों को पकी नौकरी दोंगा आज ये लोग बदल गए सत्ता में आते के साथ बदल गए और सिर्फ राजत के लोग नहीं बदले माले के लोगों कहा था कि आसा दीदी जो हैं उसके बाद गाउं में जो टीचर्स हैं उस सब कोंपकी नौकरी कराएंगे कुछ नहीं हुआ कोई रोजगार का कंसेप्ट यह पूरी तरफ फ्लॉप कंसेप्ट है पूरे बिहार में आप समझे नितिश कुमार जी की सरकार ने कहा कि हमने अति पिछड़े समाज और दलित समाज के लोगों को पूरे बिहार में गाड़ी खरीदने के लिए बिवस्ता दिया आप समझे कि 10 10,000 लोगों को दिया वो भी जब हमारी सरकार थी आज क्या दिया यह तो बदाओ यह लोगों के पास बजट ही नहीं है रिवन्यू ही नहीं है और जब तक रिवन्यू उत्पन नहीं होगा तब तक बिहार किसे बढ़ेगा के स्वार्ट ने पस दालू हे बंदनी ब्यगारी कि देश में कुछ वा ही नहीं है Hani तॉ contenido कुमार का ratheras घुडू थे पहले टुलना करें कि से पुल्ना करना का की कांग्रे से तुलना करना पाजपा तो जौने वाली एक हما बांति कर ना था प्रीक कि लोगों के लिए अपने प्राणों की आहुती दे सकता है संग के लोगों के लिए जेपी ने क्या कहा था जैप्रकास ने बजट पेस हुआ है क्या कहेंगे बजट को लेकर कि इस पकार से बकवाज है जितिस कुमार जी के अंदर के पैसों पर राजवीद कर रहे हैं और कोई बयार के बजट कोई कोई सब्भीर नहीं है यह कहा जा रहा है जो रोजगार पर विसरेश ध्यान दी जा रही है इरिक्सा में करूंगा और आज तक नहीं किया इज अज आप आप कितना गदेंगे दस में से वजट में जीरो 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 इट्वा कुला है अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्राफ घर को बनाना है एक्स्ट्राफ तफ कोन एक्स्टी के साथ